नमस्कार दोस्तों and welcome back to our channel First Investment. So दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है, प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सेटअप है। हम लोगों ने जो आज स्टॉक्स पे ट्रेड करे थे उन पांच स्टॉक्स के मैं आपको नाम बताना चाहूँगा, which is Star, Lupin, Ajanta Pharma, BEMLs and Bharti Airtel. तो ये पांच स्टॉक्स आप लोगों को मंडे के लिए सजेस्ट करे गए थे। फ्राइडे को हम लोगों ने वीडियो अपलोड करी थी। As you can see the performance of the stocks, Star बहुत बढ़िया परफॉर्म करा, Lupin outstanding, Ajanta Pharma outstanding, BEML अपने लेवल्स पे ही रहा एंड भारती एयरटेल आउटस्टैंडिंग। ठीक है, सो परफॉर्मेंस आज के स्टॉक की बहुत अच्छी रही, हम लोगों ने भी इन पे ट्रेड्स लिए and the performance goes very good. So बात करते हैं कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है। ठीक है, सो पांच स्टॉक्स मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। First stock is Torrent Pharma. Torrent Pharma में आप देख सकते हैं, let me just show you here, या एक मैं ट्रेंड लाइन बनाता हूँ बस, ठीक है, हमें बस एक ट्रेंड लाइन बनानी है एंड विच इज दिस. ठीक है, अ, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या हुआ, अ, ये प्रॉबेबली जो लाइन है this is 200 the exponential moving average. ठीक है, एंड उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा, एक अच्छी सी रैली आई। रैली आने के बाद आप देख सकते हैं एक राउंडिंग बॉटम बना एंड उसके बाद एक छोटा सा पॉज लिया। तो आप देख सकते हैं कि एक अप मूव, एक cup and handle formation and उसका ब्रेकआउट प्रोबेबली आ सकता है। So right now the stock is trading at 2691। ये प्रोबेबली अगर ब्रेक करता है which level, just wait a second, या सो प्रोबेबली अगर ये ब्रेक करता है 2703 का लेवल तो बहुत अच्छी रैली इसके अंदर हम लोग देख सकते हैं। ठीक है, ऑलमोस्ट 20 टू 30 पॉइंट्स का ये एक मोमेंटम दे सकता है। So focus on Torrent Pharma, जब भी ब्रेक करता है आप बाय कर सकते हैं। मैं आप लोगों को बहुत नीचे से बता रहा हूं, सो प्लीज अपनी वॉच लिस्ट के अंदर इसे ऐड जरूर करिएगा। ठीक है, next stock is, uh, Axis Bank. या एक्सिस बैंक के अंदर आप देख सकते हैं सिमिलर काइंड ऑफ सिस्टम है। एक स्ट्रॉन्ग रैली आई 200 डे के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से। उसके बाद हम लोगों ने एक सिंपल एनालिसिस करी है, क्या जो भी हाइस थे उनको हम लोगों ने ज्वाइन करते हुए एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है एंड जो भी लोस थे उसके लिए एक चैनल बना दिया गया है क्योंकि मल्टीपल बार वहां पर हिट हो रहा था। इवेंचुअली उसके ऊपर ब्रेकआउट दे चुका है, as you can see it here, अपनी ट्रेंड लाइन के ऊपर ब्रेकआउट दे चुका है। Right now trading at 619 rupees. अगर 620.5 के ऊपर जाता है, yes we can go for a buy in this particular stock. ठीक है, next stock is Caplin Point.
ये स्टॉक I am holding, ठीक है, अ, या आप यहां देख सकते हैं 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज से एक अच्छी खासी रैली आई। आप पॉइंट ऑफ व्यू को समझ रहे हैं किस तरीके से स्टॉक सिलेक्शन करा जा रहा है। 200 डे एक्सपोनेंशियल से एक मूवमेंट आती है, उसके बाद एक रेंज के अंदर ही कंसोलिडेट करते हैं स्टॉक। जब रेंज के अंदर कंसोलिडेट करने के बाद वो ब्रेकआउट देते हैं तो हम लोगों को हायर लेवल्स मिलने की जो पॉसिबिलिटी होती है उसके चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। सो ये पॉइंट आप लोगों को अच्छे से दिमाग में रखना होगा। As you can see it here, अच्छा सा ब्रेकआउट दिया, एक चैनल के अंदर ट्रेड करा, एक फ्लैग एंड टाइप पैटर्न है, ठीक है, ब्रेकआउट दे चुका है। अब आप यहाँ पर एक बाई इनिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। सो ये right now this stock is trading at 513। अगर ये 515 के ऊपर जाता है तो बाय कर सकते हैं, या फिर अगर एक डिप देता है तो आप लोग बाय के लिए अपॉर्चुनिटीज ढूंढ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक इज एस्ट्राजेनेका। हम लोगों ने एक इंस्टाग्राम पे पोल भी करा था कि एस्ट्राजेनेका या फिर फाइजर्स, FYERS, तो इन दोनों में से कौन सा दो स्टॉक्स हैं, इन दो स्टॉक्स में से कौन सा सबसे पहला स्टॉक 10% का मूवमेंट देगा। सो आप लोग भी मुझे बताइएगा कमेंट पे नीचे कि एस्ट्राजेनेका सबसे पहले 10% की मूवमेंट दे सकता है या फाइजर्स दे सकता है। एस्ट्राजेनेका का एक बार चार्ट चेक करते हैं, आप देखिएगा एक अच्छी सी रैली आई, ठीक है, ऑलमोस्ट 3000 से 5000 तक गया। उसके बाद ये क्या कर रहा है, उसके बाद ना ये आप देख सकते हैं एक रेंज के अंदर बंद हो चुका है, ठीक है, एक रेंज के अंदर ये कंसोलिडेट कर रहा है बहुत टाइम से। और बहुत टाइम बाद आप ये देखिएगा मल्टीपल आपको रेड कैंडल्स दिख रही होंगी, बट जो अपर साइड में मैंने ये लाइन बनाई है, क्या आप इस लाइन पे एक बार फोकस करिएगा, ठीक है, फोकस करके आप ये चीज देखिएगा कि इस लाइन पे कितनी बार ग्रीन कैंडल ने क्लोजिंग दी है। अ, अगर मैं टाइम बताऊं तो ये ऑलमोस्ट है फिफ्टींथ सितंबर से, ठीक है। सो फिफ्टीन सितंबर से एक बार भी आप यहां पर नहीं देख सकते हैं, ठीक है, एक बार भी यहां पर एक दिन भी इसने रेड कैंड ग्रीन कैंडल पे क्लोजिंग नहीं दी है, बट आज दी है। ये छोटी सी कैंडल देख रहे हैं, और अपने 4600 के ऊपर इसने क्लोज करा है। किस कब से 4600 के ऊपर इसने क्लोज नहीं करा, ऑलमोस्ट एक बार भी 4600 के ऊपर क्लोज नहीं करा है, ठीक है। सो यस 4600 के ऊपर क्लोज कर चुका है। आप यहां पर एक बाय इनिशिएट कर सकते हैं। अगर कल ये इस 4600 को होल्ड करता है तो ये बहुत बढ़िया लेवल्स आप लोगों को दे सकता है, ठीक है। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रखेगा एंड कमेंट्स में बताएगा कि कौन से दो इन दो स्टॉक्स में से सबसे पहले 10% की मूवमेंट दे सकते हैं, ठीक है। Last stock is VBL Varun Beverages. ये स्टॉक मैंने आज बाय करा है।
या मतलब I have just bought some quantities here, मेरे पास पहले से ही है। As you can see it here, multiple resistance थे, ठीक है, मल्टीपल रेजिस्टेंस का एक ब्रेकआउट आया, रीटेस्ट करा एंड रीटेस्ट करने के बाद इसने हाई रिलायबल, सॉरी, इसने मीडियम रिलायबल को पैटर्न का फॉर्म करा एंड उसका एक ब्रेकआउट दे चुका है, ठीक है। इसने एक मीडियम रिलायबल पैटर्न फॉर्म करा है एंड उसका ब्रेकआउट दे चुका है। तो yes, we can go for a buy in this particular stock. Right now it's trading at 860 rupees. आप इसी लेवल्स पे इनिशिएट कर सकते हैं, ठीक है। सो ये हमारे पाँच स्टॉक्स थे कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए। टेलीग्राम पे आप लोगों को लेवल्स अपडेट कर दिए जाएँगे कल सुबह सुबह तक मार्केट ओपन होने से पहले। एंड गाइस एक बात और, अ, मेरे पास एक मैसेज आया था कि आपके इंस्टाग्राम पे ऑलमोस्ट 1300 एंड 1400, अ, फॉलोअर्स हैं एंड आपकी यूट्यूब वीडियोस पे जो व्यूज आते हैं डेली वो आते हैं 5000 4000 के आसपास। सो आपको वहां पर फॉलो क्यों नहीं करते? So guys please do follow me there as well, ठीक है। जो भी हमारी वीडियोस होती हैं, ये हमारी वीडियोस होती हैं, उसके नीचे आप देख सकते हैं एक लिंक्स प्रोवाइडेड है, इंस्टाग्राम का भी लिंक प्रोवाइडेड है, डू फॉलो मी देयर, ठीक है। वहां पर भी मैं कंटेंट और जो भी पोल्स होते हैं वो मैं डालते रहता हूँ। प्लस आप हमारे डिस्कॉर्ड सर्वर पे ज्वाइन कर सकते हैं, ये कम्युनिटी सर्वर है, यहाँ पर हमारी डेली मतलब जो भी डिस्कशन चलती है, जो भी चार्ट्स शेयर होते हैं, सारी चीज़ें इधर होती हैं। आप यहाँ पर डेफिनेटली जाके ज्वाइन करिए, ठीक है। इस लिंक पे एक बार क्लिक करिए, जाके देखिए कि किस तरीके से वो कम्युनिटी सर्वर हमारा काम करता है एंड डेफिनेटली वहां पर आपको बहुत अच्छे तरीके से इंपॉर्टेंस मिलती है, ठीक है। So guys do follow this there as well. So अगर हम बात करें निफ्टी एंड बैंक निफ्टी की, तो और मैंने आप लोगों को कल ही बता दिया था, निफ्टी बैंक निफ्टी में एक बार गिरावट आए, मैं चाहता हूं, मैं बेसिकली स्विंग ट्रेडर हूं तो मैं नहीं चाहूंगा कि मार्केट पे एक दिन भी गिरावट आए, बट मैं चाहता हूं कि एक बार गिरावट आए, वो भी फिफ्टींथ दिसंबर के से पहले। रीजन क्या है इसका गाइस, ये बात समझने वाली है। आप कभी भी मार्केट को स्टडी करेंगे, आप ये चीज देखना कि जब भी बजट आने वाला होता है फर्स्ट ऑफ फरवरी को, उससे पहले मार्केट पे 45 डेज से, मतलब उस बजट से 45 डेज पहले से एक रैली स्टार्ट हो जाती है, मतलब फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर से एक रैली स्टार्ट हो जाती है टिल जनवरी एंड, ठीक है। ये बात आप लोगों ने नोटिस करी होगी। एंड मैं चाहता हूँ एक बार फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर से पहले एक छोटा सा करेक्शन आ जाए, 13,000 तक आ जाए निफ्टी, और बैंक निफ्टी आ जाए ऑलमोस्ट 29,200, 29,300 के आसपास का, तो मैं वहां पर एक फ्रेश बाय पोजीशन इनिशिएट करना चाहता हूं। मेरा जो बैंक निफ्टी का टारगेट है वो 31,500 या 32,000 तक का है जनवरी एंड तक का, उसके भी ऊपर तक का है। एंड निफ्टी का मेरा है 13,700 प्लस। ये ऑलरेडी मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया था निफ्टी का, आप लोगों को बताया भी गया था, आप देख सकते हैं या मैं थोड़ा सा जूम करता हूं आप लोगों के लिए, ठीक है। ये आप लोगों को बताया गया था कि बाय है जब ये ट्रेड कर रहा था अराउंड 13,270 के आसपास का, एंड ऑलमोस्ट 100 पॉइंट्स तक की ये रैली दे चुका है। आप लोगों को रीजन भी बताया गया था, go to monthly chart. Monthly chart पर अगर आप फिबोनाची एक्सटेंशन का यूज करते हैं, so as you can see it here, ये हमारा टारगेट है जो कि फर्स्ट टारगेट है which comes at 13,700 rupees, ठीक है। So I need some correction, अगर एक थोड़ा बहुत भी नीचे पुल बैक आता है I go for a buy. Her correction पे निफ्टी पे मैं बाय के लिए ही सलाह दूंगा, बिकॉज 45 डेज की जो रैली होती है वो एक्सट्रीम अच्छे तरीके से होती है। बजट के स्टॉक्स भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ थोड़े टाइम में, so please stay focus, stay tuned in our channel, ठीक है। निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, यू ऑलरेडी नो बाय है, डिप मिले बाय करो, ऊपर जा रहा है बाय करो, ठीक है। सो गाइस मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट पर्टिकुलर वीडियो में। प्लस एक बात और, आज से हम लोगों ने अपना जो भी लाइव मार्केट एनालिसिस होती है वो स्टार्ट करी है। बेसिकली हम लोग 8:30 AM to 10:30 तक मार्केट पे लाइव रहते हैं। जूम कॉल के थ्रू हम आप लोगों को मार्केट पे लाइव सिखाते हैं, पढ़ाते हैं और किस तरीके से कॉल्स लेनी है, कौन से कौन से कॉल्स लेनी है वो सारे बताते हैं। 3 डेज अ वीक का ये सेशन है जिन दिसंबर एंड तक का। सो ऑलमोस्ट अच्छे खासे पीपल ज्वाइन कर चुके हैं। इफ यू आर इंटरेस्टेड, नीचे एक नंबर है, आप उस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं थ्रू व्हाट्सएप ओनली। हम लोग कॉल्स उस नंबर पे अटेंड नहीं कर सकते, आप लोगों को बता दिया जाएगा and if you want you can join, ठीक है। सो गाइस बाय बाय, मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो पे।